Bihar के खगड़िया से एक दर्दनाक खबर आ रही है। ट्रेन हादसे की खबर आ रही है, जहां पर दो शख्स की मौत बताई गई है। घटना के बाद इलाके में मातम का माहौल कायम हो गया है। फिलहाल घटना की सूचना नजदीकी स्टेशन प्रबंधक को दे दी गई है। इसके साथ ही घटना की सूचना रेल पुलिस की टीम को भी दी गई है, ताकि सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजें। जानकारी के अनुसार बरौनी कटिहार रेलखंड के गौछारी हॉल्ट के पास दर्दनाक हादसा हो गया, जहां एक्सप्रेस ट्रेन की चपेट में तीन प्राइवेट मजदूर आ गए, जिसमें दो मजदूरों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक मजदूर घायल हो गया है। घायल को उपचार के लिए अस्पताल भेजा गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है। गोगरी खगड़िया के एसडीपीओ रमेश कुमार मौके पर मौजूद हैं, क्या कुछ कहा है उन्होंने, सुनिए।
और वो जिस जगह पे काम कर रहे थे वो ट्रैक चेंज होता है, तो वो हमें लगता है कि वो समझ नहीं पाए कि किधर भागना है दोनों तरफ, उसी में ये एक्सीडेंट हुआ। बहुत दुखद है।
अच्छा, गलती से दुर्घटना हुआ।
हाँ, तो दो लोगों की उसमें मौत हुई है, एक घायल भी है।
कितने व्यक्ति एक व्यक्ति जो घायल हो
वो बुरी तरह घायल है या समथिंग?
क्या
हल्का बाजू में चोट लगा है।
हाँ टूटे गए।
चोट लगी है।
पहचान हो चुका है।
हाँ हाँ, पहचान तो है ही, वो तो railway ही ठेके पे काम करते हैं।
ठीक है।
सुना आपने, ये घटना तब हुई जब तीनों मजदूर Railway Track के मेंटेनेंस का काम कर रहे थे। इसी दौरान एक एक्सप्रेस ट्रेन ट्रैक से गुजरने लगी, जिसमें तीनों हादसे का शिकार हो गए। हालांकि घटना की सूचना मिलने पर रेल पुलिस और महेशखूंट थाना पुलिस मौके पर पहुंची और सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया। इधर मृतकों में मुकेश चौरसिया और अर्जुन शर्मा शामिल है। इधर गोगरी एसडीपीओ रमेश कुमार ने कहा कि दो मजदूरों की मौत हुई है, जबकि एक घायल है। घटना की सूचना मृतक के परिजनों को दे दी गई है। इसके बाद परिजनों में मातम का माहौल कायम हो गया है। तो परिजन तो मातम में हैं ही, लेकिन सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर ये हो कैसे रहा है ट्रेन पर, जबकि मजदूर काम कर रहे थे, उन्हें भनक नहीं लगी या फिर ड्राइवर ने देखते हुए अनसुना कर दिया। तमाम बातें हैं। फिलहाल जांच की बात कही जा रही है। इससे पहले आपने देखा था कि railway के कर्मचारियों की किस तरीके से मौत हुई थी। एक ट्रेन के बीच में दब गया था, वहाँ भी जो बातें, काफ़ी बातें कही गई उसको लेकर भी कि किस तरीके से लापरवाही बरती गई railway कर्मियों द्वारा। और इसके बाद एक और घटना हुई थी कटिहार में, जहां एक रेलकर्मी ऑन ड्यूटी ट्रैक पर ट्रेन की चपेट में आ गया था। और अब मजदूर जो कि प्राइवेट बताए जा रहे हैं, प्राइवेट मजदूर थे ये, लेकिन काम railway के लिए ही कर रहे थे, ट्रैक मेंटेनेंस का काम कर रहे थे और तभी एक एक्सप्रेस इनके ऊपर से गुजर गई। दो की मौत हो गई है, एक अभी घायल है जिसका इलाज चल रहा है अस्पताल में। खगड़िया से अनीस की ये रिपोर्ट है। ताज़ा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहें Darsh News.